दिग्विजय सिंह की वजह से आपको एक बार लोकसभा का टिकट भी दिया गया और उसके बाद अब विधानसभा का टिकट भी दिया गया है, जबकि क्षेत्र में उनका बहुत ज़्यादा पकड़ नहीं है।
परिवार के बेस पे अ, अगर मुझे टिकट मिला है तो ऐसा होता ही है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, मैंने उस समय राजनीति में नहीं थी, लेकिन मेरा पूरा बैक जो है पर, परिवार है राजनीति में रहा है।
नमस्कार, तो इस समय हम जतारा विधानसभा में हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि जतारा विधानसभा आरक्षित विधानसभा सीट है और यहाँ पर बड़ी संख्या में प्रत्याशी तमाम दलों से दावेदारी कर रहे हैं। वहीं आज हम बात करते हैं कांग्रेस की प्रत्याशी किरन अहिरवार जी से। किरन अहिरवार जी फील्ड में भ्रमण कर रही थी और इसी दौरान हमने उनसे बातचीत करने के लिए समय मांगा। किरण जी, सबसे पहले आपका पेप्टेक टाइम चैनल में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
अ, क्या स्थिति है क्षेत्र में जो आप घूम रही हैं लगातार और चुनाव बहुत नज़दीक हैं, जनता से किस तरीके का रिस्पांस मिल रहा है?
आ, बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। वैसे मैं अभी नहीं, मैं पिछले चार पाँच सालों से जतारा विधानसभा में एक एक गांव में एक एक खिरक तक पहुंची हूँ और कई बार जा चुकी हूँ और यहाँ पर जनता का बहुत प्यार और स्नेह मुझे मिला है, बहुत समर्थन मिला है और यही वजह है कि मुझे इनके बीच में आ, काम करने का, इनके हालचाल पूछने का, इनके सुख दुख में शामिल होने का जो है वो मुझे अच्छा लगता है इनके साथ में कि इनका इतना प्रेम मुझे मिलता है।
जी। जी जी। अ, सबसे पहले जब आप इस क्षेत्र में आई थी, आपने लोकसभा का चुनाव लड़ा था और उसके बाद फिर ये विधानसभा चुनाव, तो ऐसा क्यों, मतलब ऊपर से शुरुआत की और फिर यहाँ तक आए आना पड़ा?
जी हाँ, मैंने लोकसभा का चुनाव लड़ा था और मेरी तैयारी चुनाव हारने के बाद में लोकसभा की ही थी।
जी। ठीक।
शुरुआत में मैं पूरी लोकसभा का भ्रमण भी करती रही, लेकिन मुझे जतारा विधानसभा से इतना प्रेम मिला है और सबसे ज़्यादा वोट भी मुझे जतारा विधानसभा से मिला था। तकरीबन 49,000 वोट मुझे यहाँ से मिला था और यहाँ की जनता ने जो मुझे इतना आ, कह लीजिए स्नेह दिया कि आ, एक दिन भी मुझे घर में नहीं बैठने दिया। वो मुझे किसी न किसी कार्यक्रम में हमेशा बुलाते रहे कि दीदी आइए, दीदी आइए, हमारे यहाँ पे ये कार्यक्रम है, हमारे गांव आइए। इस तरीके से लगातार ऐसी सक्रियता मेरी यहाँ पर रही और यहाँ के लोगों ने ही मुझे जो है कहा कि है ना दीदी, आपको अब विधायक का चुनाव लड़ना है, अब हम आपको नहीं छोड़ सकते हैं।
लोगों का और आपके विरोधियों का ख़ासतौर पर ये कहना है कि किरन अहिरवार जो है स्थानीय प्रत्याशी नहीं है, बाहर की हैं, भोपाल से आती हैं, वहीं से ताल्लुक़ रखती हैं, उनका मुख्य निवास वहीं पर है। तो ऐसी स्थिति में हम जो है बाहरी को चुनकर नहीं भेजेंगे विधानसभा, स्थानीय आदमी को चाहिए।
देखिए, बाहरी नहीं होने का पहला पॉइंट तो ये है कि मैंने लोकसभा चुनाव लड़ा है तो मैं या अगर विधानसभा लड़ रही हूँ तो मेरे लिए रिजर्व सीट जतारा विधानसभा ही है और जतारा विधानसभा से 10 किलोमीटर की दूरी पर यहाँ की सीमा से मेरा गांव मड़िया यहाँ से है, तो कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। और रही बात बाहर की, मैं पिछले चार पाँच साल से सिर्फ यहीं बनी हुई हूँ, क्षेत्र की जनता के बीच में हूँ, तो बाहर की कैसे? और बाकी अगर लगता है आपको तो यहाँ पे हमारी जनता भी खड़ी हुई, आप इनसे भी पूछ सकते हैं कि दीदी बाहर की है कि हमारी है।
इस पूरे विधानसभा क्षेत्र में अगर बात की जाए तो आपके समाज से, आपके तबके से बहुत सारा वोट यहाँ पर है, लेकिन अगर ये देखा जाए कि जो प्रत्याशी आपके क्षेत्र में खड़े हुए हैं उनमें से बहुत से आपके अहिरवार समाज से आते हैं। ऐसी कंडीशन में जनता का और वो समाज का वोट कितना बढ़ जाएगा, क्या आपको ऐसा लगता है?
बिल्कुल भी नहीं। इस बार यहाँ के हमारे समाज के लोगों ने ये निश्चय किया है कि हम आ, हमारा वोट पूरा जो है एकजुट होकर के और एक ही जगह जाएगा।
आपकी जो आपके पिताजी की जाति को लेकर और वर्तमान को लेकर एक सवाल और अभी बीच में विवाद भी उठा था कि बैरवा जो है वो राजस्थान में उसको दर्जा प्राप्त है लेकिन यहाँ पर नहीं है, और चूँकि बेटी की जाति जो है वो पिता की जाति से मानी जाती है, तो इस तरीके का विवाद तमाम उठा था कि उनको जो है यहाँ से खारिज किया जाए और ये इसमें फिट ही नहीं बैठती हैं।
देखिए, पहली बात तो यह है कि बेरवा कास्ट जो है हमारे मध्य प्रदेश में एससी कैटेगरी में आती है और ये इंदौर और उज्जैन साइड में ज़्यादा है और पिछले 130 वर्ष हो गए होंगे, 130 साल से यहाँ पर बेरवा कास्ट है। तो हम लोग एससी वर्ग में आते हैं, इस चीज़ को कोई भी खारिज नहीं कर सकता। अगर ऐसा होता तो हम लोकसभा चुनाव ही नहीं लड़ पाते। और चूँकि मेरे फादर सेंट्रल सर्विस आईएएस थे, तो उनका जो कास्ट सर्टिफिकेट मेरा जो बना था वो तो यहीं से बना है, बेरवा कास्ट से बना है। तो हम तो यहाँ पे मध्य प्रदेश में आते हैं बेरवा कास्ट एससी में।
ये एक सवाल और यहाँ पर सामने आता है, लोगों का ये कहना है कि जैसे अभी मैंने फील्ड पे बात करी तो लगातार लोग जो है उनका ये कहना है कि वर्तमान में जो विधायक हैं और भ्रष्टाचार तमाम मचा हुआ है, पुलिस से डर है, लोग अगर उनके विरोध में बातें करता है तो पुलिस से पिटते हैं, हर कहीं पैसा लगता है। क्या इस तरह की स्थिति आपने देखी क्षेत्र?
बिल्कुल, आए दिन हमें ये चीज़ें सुनने को मिलती थी। सिर्फ हमारे कांग्रेस ही नहीं बल्कि भाजपा के बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि अगर उनके खिलाफ अगर कोई भी जाता है तो उसके ऊपर तुरंत केस हो जाता है। बिल्कुल।
तो आपको क्या लगता है कि अगर जनता आपको चुनती है इस विधानसभा क्षेत्र में तो इस इन परिस्थितियों को किस तरीके से बदलेंगे?
देखिए इस तरह का व्यवहार करना, एक आप जनता के प्रतिनिधि हैं, आप जनता की सेवा करने के लिए हैं, जनता आपके लिए पूजनीय देवता समान होती है। ऐसी जनता जो आपको उठा करके कहीं बिठाती है अगर कुछ करने लायक, तो आपको तो उसको प्रणाम करना चाहिए और उनकी पूजा करनी चाहिए और आप उन्हीं के ऊपर केस लगाते हैं, तो ये बहुत गलत चीज़ है। और जनता ने अगर मुझे पूरा प्यार और समर्थन दिया तो इस तरह की स्थिति नहीं होगी, किसी के साथ में कोई अन्याय नहीं होगा और किस, किसी के ऊपर कोई भी झूठे मुकदमे नहीं लगाए जाएंगे।
कांग्रेस पार्टी से भी बहुत सारे लोग आपके इस क्षेत्र में, विधानसभा क्षेत्र में दावेदारी कर रहे थे और चूंकि टिकट आपको मिला है तो उनका ये कहना है कि आपके पिताजी के संबंधों की वजह से, दिग्विजय सिंह की वजह से आपको एक बार लोकसभा का टिकट भी दिया गया और उसके बाद अब विधानसभा का टिकट भी दिया गया है, जबकि क्षेत्र में उनका बहुत ज़्यादा पकड़ नहीं है।
बिल्कुल गलत बात है ये। हमारे आ, मेरे जो ससुर जी हैं, हमारा जो पूरा परिवार है, यहाँ से हर चुनाव जीते हैं। मेरे ससुर जी तीन बार सरपंच रहे, एक बार जिला जनपद उपाध्यक्ष रहे, उसके बाद में जनपद अध्यक्ष रहे। उसके बाद में हमारी जेठानी ने चुनाव लड़ा था जिला पंचायत का, वो भी चुनाव जीती हैं। हमारा पूरा परिवार यहाँ राजनीतिक है और यहाँ पे सब लोग उनको जानते हैं। परिवार के बेस पे अ, अगर मुझे टिकट मिला है तो ऐसा होता ही है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, मैंने उस समय राजनीति में नहीं थी, लेकिन मेरा पूरा बैक जो है पर, परिवार है राजनीति में रहा है और आगे मैं जनता की सेवा कर ही रही हूँ। सब भरोसा करते हैं मुझे, आज आज सब मुझ पर भरोसा कर रहे हैं। चुनाव हारने के बाद में लोकसभा का आज तक कभी ऐसा हुआ ही नहीं है कि कोई वापस पलट के किसी ने जनता की तरफ देखा, लेकिन मुझे यहाँ से सवा तीन लाख वोट मिला था और मुझे ये लगता था कि ये सवा तीन लाख लोगों ने मुझे मुझ पर भरोसा किया है, तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं उनके हालचाल पूछूं, मैं उनकी देखरेख करूं और मैं उनके बीच रहूं। तो मैंने अपनी इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा किया भी है और अब कर भी रही हूँ आगे।
हाल ही में जब विधानसभा चुनाव अनाउंस हुआ और उसके पहले जो का जो समय था, भारतीय जनता पार्टी ने, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने तमाम तरह की योजनाएं लॉन्च की। उनमें से महिलाओं को पैसे देने की योजना है या स्टूडेंट को स्टाइपेंड और सीखो कमाओ, इस तरह की तमाम चीज़ें हैं। आपको क्या लगता है ये योजनाएं लागू होने के बाद महिलाओं को जो पैसा मिल रहा है या किसानों को मिल रहा है या कहीं पर भी फ़ायदा मिल रहा है, उससे कांग्रेस पार्टी को कितना नुकसान होगा, उसके वोट बैंक को?
इससे कोई नुकसान नहीं होगा कांग्रेस पार्टी को, क्योंकि ये जनता पूरी तरीके से समझती है कि ये खाली चुनावी टाइम आया है, तो इस टाइम पर इस तरह का इन्होंने लाडली बहना जो है योजना लेकर के आए। लाडली बहना आपको चुनाव के टाइम पर ही क्यों आई, याद आई? वो भी दो महीने तीन महीने पहले आपको याद आ रही लाडली बहना। तब आप कहाँ थे जब लॉकडाउन चल रहा था, जब उस समय सब इतना परेशान थे, गरीब व्यक्ति कितना परेशान था, उसके पास कोई रोज़गार नहीं, कोई आय नहीं थी, तब आपने क्यों नहीं किया ये चीज़? तो ये जनता पूरी अच्छी तरीके से समझती है। और कमलनाथ जी ने जो भी वादे किए हैं, वचन दिए हैं, वो वचन पूरे करते हैं। ये पिछली बार भी हुआ है और आगे भी होगा। उन्होंने तो अभी ये योजनाएं जो लेकर के आए हैं, नारी सम्मान योजना, ये घोषणा की कि वो देंगे शुरू से, इन्होंने तो अभी चुनाव के टाइम पे दिया है।
तो ये बात तो वही हो गई कि मुख्यमंत्री ने एक योजना लागू की, भले ही कांग्रेस ने पहले से कर रखी थी। तो ये इस तरह की जो मुफ्त की योजनाएं जो ये दिए जा रहे हैं, पैसे पैसे सामने फेंके जा रहे हैं, इस तरह की योजनाओं से कितना भला होगा? जनता को काम नहीं मिलेगा, रोज़गार नहीं मिलेगा। अगर वो रोज़गार मिले, काम मिले, अपने पैरों पर खड़े होंगे, वो ज़्यादा बेहतर है। भारतीय जनता पार्टी सरकार बत्तीस हज़ार करोड़ की योजनाएं अपने घोषणा पत्र में लिखे हैं, तो वहीं कमलनाथ जी पैंसठ हज़ार करोड़ की योजनाएं लेकर आ रहे हैं, इसी तरह की फ्री की योजनाएं। तो कितना भला होगा जनता का?
देखिए, पिछले 20 वर्षों में भाजपा ने रोज़गार के मामले में देखा जाए तो युवाओं के लिए कुछ भी नहीं किया है, लेकिन कमलनाथ जी ने ये कहा है कि यहाँ पर रोज़गार के अवसर दिए जाएंगे, लेकिन जब तक वो रोज़गार के अवसर आते हैं तब तक तो हम हम हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उनको आ, कुछ मदद करें। तो इसके लिए कमलनाथ जी उनको आ, शुरू में ये मदद की जो बात उन्होंने की वो तो की है, लेकिन रोज़गार भी उनको दिए जाएंगे।
चलिए, आखिरी सवाल ये कि पूरे क्षेत्र में आप घूमी हुई हैं, पूरा विधानसभा क्षेत्र आपका है, इस पूरे विधानसभा क्षेत्र में कौन से ऐसे मुद्दे हैं, कौन से ऐसे पॉइंट हैं जिनको लेकर अगर जनता आपको आशीर्वाद देती है तो उन बातों पर काम किया जाएगा, उन मुद्दों पर विचार किया जाएगा और भविष्य में जनता के लिए उस तरह की योजनाएं लाई जाएंगी?
सबसे मुख्य मुद्दा यहाँ का है, यहाँ पर बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है। सब जानते हैं बुंदेलखंड में कितने लोग यहाँ से रोज़गार के लिए पलायन करते हैं और जतारा विधानसभा से सबसे ज़्यादा पलायन होता है। ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है। दूसरा, पानी की समस्या। अभी हम जतारा विधानसभा के सतगुआ गांव में बैठे हुए हैं और अभी आपको सामने ही दिख जाएगा ये उदाहरण, आप ये देख लीजिए, यहाँ पर ये है पानी की यहाँ पे कितनी बड़ी समस्या। ये हैंडपम्प है, ये हैंडपम्प में से पानी नहीं आता है। आ, दो वर्ष पहले मैं यहाँ पर आई थी तो मैंने इस हैंडपम्प को ठीक भी कराया था, मतलब जिस दिन मैं आई थी अगले दिन ये ठीक भी हो गया था, लेकिन फिर वापस से वो ख़राब हो गया है। तो कोई देखभाल नहीं होती, कुछ नहीं देखता, यहाँ पर पानी की इतनी बड़ी समस्या है ये, मतलब ये हाल है, ये है। दूसरा आप देखिए, शिक्षा के उसमें देख लीजिए तो क्लासरूम्स में आप छतें टपक रही हैं, टीचर्स नहीं आते हैं टाइम पर, जो गाय भैंसे हैं वो क्लासरूम के अंदर मिल जाती हैं कई जगह तो हमें।
हम्म।
बारिश के टाइम में देखेंगे तो वो शेड के लिए क्लासरूम में चली जाती हैं और बच्चे नहीं रहते हैं।
जी।
पढ़ाई का स्तर नहीं है। रिज़ल्ट ने बता दिया कि क्या यहाँ पर पढ़ाई के शिक्षा में क्या चल रहा है।
हम्म।
स्वास्थ्य में देखिए तो कई जगह पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो है उनको कचरा घर बना दिया।
जी।
मुहारा में देख लीजिए वो कचरा घर बना हुआ है वो।
जी।
और जतारा और ये यहाँ का आप जाकर के देखेंगे तो आपको डॉक्टर नहीं मिलेंगे वहाँ पर।
हम्म। हम्म।
और डॉक्टर मिलेंगे तो दवाइयाँ नहीं मिलेगी आपको वहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें हैं। और सबसे ज़्यादा तो पूरे क्षेत्र में जो मवेशी हैं, इसकी वजह से हमारे किसान भाई बहुत ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि खेतों में उनको रात भर जग के रखवाली करनी पड़ती है और दिन में जो, रात में जो सड़कों पे कितने एक्सीडेंट होते हैं इनकी वजह से।
हम्म। जी। हम्म।
ये कमलनाथ जी ने हर पंचायत पे जो है गौशालाएँ बनवाई, इसका समस्या का समाधान भी करने की कोशिश की थी, लेकिन सरकार हमारी चली गई, उसके बाद इन लोगों ने कुछ भी नहीं किया।
जी। जी।
तो ये स्थिति बनी हुई है, ये यहाँ के प्रमुख मुद्दे हैं और भ्रष्टाचार तो एक बहुत बड़ा मुद्दा है ही।
हम्म। पिछली बार चूँकि कांग्रेस जो है और भारतीय जनता पार्टी दो प्रमुख दल हैं जो कि लगातार सत्ता में आते और जाते रहते हैं। पिछली बार इस विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस ने भाजपा के खिलाफ कोई प्रत्याशी नहीं उतारा और इस बार जो है आपको उतार दिया। लोगों का ये कहना है कि पिछली बार कांग्रेस डर गई या समझौता कर लिया था और इस बार एक महिला को उतार के भाजपा प्रत्याशी को वॉक ओवर देने की तैयारी चल रही है या समझौता हो चुका है।
वॉकओवर मतलब मेरे आने से भाजपा को वॉकओवर मिलेगा।
जी, चूँकि पिछली बार कांग्रेस का कोई प्रत्याशी नहीं था।
ठीक है, पिछली बार जो भी परिस्थितियाँ थी जो वो एक अलग मैटर था।
जी।
इस बार मैं पूरी मजबूती के साथ में, मुझे यहाँ से बहुत अच्छा समर्थन भी मिलेगा और मैं बहुमत से जीतूंगी यहाँ से।
तो ये थी किरन अहिरवार, जिनका कहना है कि पूरे क्षेत्र में लगातार इस तरह की परिस्थितियां बन रही हैं। जो वर्तमान विधायक हैं उनके द्वारा क्षेत्र में ध्यान नहीं दिया गया, गुंडागिर्दी है, किसान परेशान हैं, शिक्षा की व्यवस्था चौपट है और अस्पतालों के भी यही हाल हैं। पानी की जो स्थिति है वो इस गांव में सामने देखने को मिल गई है कि किस तरीके से लोग पीने के पानी के लिए भी परेशान होकर और लगातार घंटों इंतज़ार करने के बाद वो पेयजल उपलब्ध हो पा रहा है। तो उनका कहना है कि अगर जनता उनको विश्वास देती है, जनता उनको वोट देकर विधानसभा भेजती है, तो निश्चित तौर पर इस विधानसभा क्षेत्र के बारे में विकास के कार्य कराए जाएंगे और जिन चीज़ों में कमी उनको देखने को मिल रही है उन पर सुधार देखने को मिलेगा।